हमारे घरों में पाया जाने वाला समोद्री नमक अलग किस्म से तयार होता और ये सेंध्या नमक एक दम अलग किस्म से इसे कोई बनाता नहीं है, सेंध्या नमक को कोई बनाता नहीं है ये नमक पूरी तरह से प्राक्रतिक है, नैसरगिक है, जो कुदरत की एक अनमोल भेट है हमारे लिए. सेंधा नमक एक खनीज संपत्ती है, जो पहाणों की ख़दानों में पाई जाती हैं. ये हमारे हिमालय सिंग लाहौर में पाया जाता है, और ये सबसे अधिक मात्रा में लाहौर पाकिस्तान में पाया जाता है। इसलिए इसे लाहौरी नमक भी कहा जाता है। अब जानते हैं कि इसे हम क्यों खाते हैं। और इसका सेवन सफेद नमक से ज्यादा क्यों नहीं करते लोग। ऐसा क्या हुआ इतिहास में जो घरों में 5-5 साल भरा रहता था अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है। और यह बड़ा आश्चरी की बात है। अब हम सेधा नमक के फायदे जान लेते हैं। इसके गुण हैं जिसकी वज़ा से इसे हमारे घरों से दूर किया गया है। हमारे साथ बहुत बड़ा धोका हुआ है दोस्ते। समुद्रो छो सेधा नमक है, जिसका हम उपच़् कनहीं करते हैं, उस नमक का कयमिकल नाम है पॉटेशियम क्लोराइट और इस पैस्टेशियम क्लोराइट के क का काम है तूकसिंस शरीर को जहर को साफ और सुत्रा रखने का इस सेधा नमक में 94 पोशक तत्व सिंठा रखों से से बाइस इसे 22 तत्व ऐसे हैं जो आपके शरीर के निट्रीशन लेवल को ठीक रखने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाले में पोशक तत्व जो हैं उनका नाम है आयोडीन, लीथियम, मैगनीशियम, सोडियम, फॉस्फोरस, पॉटाशियम, क्रोमियम, मैंगनीज, लोहा, जस् को बढ़ाता है, अगर आपको कमजोरी लग रही हो, चक्कर आदी आ रहे हो, तो एक ग्लास फानी में एक चमच, सेंधा नमक डाल कर पीने से 5 मिनट में चक्कर आदी आने बंद हो जाएंगे, अगर आपको भूक न लगती हो, जिस दिन भारी चीजों का सेवन करना है, तब खाने से 10-15 मिनट पहले सेंधा नमक और आधा इंच अद्रक को चवा चवा कर खा लें, आप दिखेंगे 10 मिनट के अंदर कूल कर भूक लगेगी, और पेट में अगर मरोड है, गयासादी की तकलीफ है, तो अगर आप इसका इस्तमाल करेंगे सेंधा नमक का, तो थोड़े अगर आपको हाई बीपी की शिकायत है, तो आपने हाथे समय 100 ग्राम नमक पानी में सेधा नमक की बात कर रहे हैं, पानी में मिला कर नाएंगे तो आपका हाई बीपी की शिकायत एक से तेड़ महिने में ठीक हो जाएगी, आपको एक और अश्र जनक बात बता दें, सेंधा और ये जो साधा वाला नमक है, ये एक जहर है, इसमें शरीर के काम के मातर 3-4 ही मिनरल मौजूद होते हैं, जो लोगों को ना भी मिले तो और किजन की दूसरी वस्तूओं से मिल सकते हैं, इस समुदरी नमक में जो एक्स्रा आयोडीन मिला होता है, वो बस सारी बीमारियों का कारण होता है, शायद ही आपको पता हो कि नमक का काम जो होता है, वो नमी को खीच लेना होता है, आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था, उसको खुला छोड़ दें तो गीला गीला हो जाता था, मगर आज का नमक एक्स्ट्रा फ्री फ्लोइंग है, जो कभी गीला न किट्नी फियल हो जाना जॉइंट पेन होना ऐसी बहुत सारी गंभीर बीमारिया हम लोगों को आजकर घेर रही है जोकि हम लोग सेंध्य नमक का इस्तमाल करना छोड़कर साधा नमक इनकी जो समुद्री नमक है उसका इस्तमाल कर रहे हैं आज से 80 साल पहले सेंध्य नमक भार अगरत में जब अंग्रेजों का सासंसरत अब यह हमारे पर रिसर्च कर रही थी भारती लोग इतने मजबूत और स्वस्त कैसे रहते हैं उनकी रिसर्च में पागया कि यह लोग सेंध्य नमक खाते हैं समुद्री नमक नहीं और अंग्रेजों को पता लग गया कि वो समुद्री नमक खाने के लिए हमें उक्साने लगे क्योंकि इसमें आयोडीन होता इससे घेंगरोग रुकता है यह कहने लगे यह भी सुनने माया गांदी जी के हां तो नमक का सत्यागरा कराके समुद्री नमक का टैक्स हटा दिया गया जिसका भारती को कोई भी काम नहीं और वहां से 17 साल बाद 1947 में भारत से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया जिसमें सिध्ञ नमक भारत से दूर हो गया क्योंकि यह सेध्ञ नमक कहते धे ही याध नहीं रहा किसी को बस यही का रहा है दोस्तों कि सेंधन नमक हम आज भी नहीं खा रहे हैं तो हमने आपको सारी जानकारी दिये हैं कि सेंधन नमक कितना ज्यादा पावरफुल कितना ज्यादा इस्तेमाल करने लायक है और आज से ही आप इस्तमाल करना शूरू करें खासकर बीपी की पेशेंट रसा करना शूरू करें उन्हें स्वास तलाब जरूर होगा साधा नमक जहर है ये बात समझ लें और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमली रिलेटिव्स में शेर करना बिल्कुल न पूलें मिलते हैं अगरे दिल्चस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद